मेन आईसी के पास कोई आठ पिन की आईसी देखते हो तो हम वह हमारी बायस होती है। दूसरी पहचान ये होती है कि हमारे ये अगर हमारे बोर्ड में इस तरह की और भी आईसियाँ लगी होती हैं तो ये आईसियाँ थोड़ी लंबी टाइप की मिलेंगी और जो हमारी बायस होती है ये चकोर में मिलेगी और यह थोड़ी उभरी हुई भी बाहर ऊपर की तरफ उभरी हुई मिलेगी। Hello friends, multitech YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं दीपक एलईडी ट्रेनर आज आपको बताता हूं कि एलईडी टीवी के बोर्ड में यूज होने वाली बायोस आईसी किस तरह काम करती है और वो किस तरह दिखती है और उसका एलईडी टीवी में किस तरह यूज़ किया जाता है और वो कितने पिन की होती है, आइए आज हम आपको दिखाते हैं। एलईडी टीवी के अंदर होने वाली बायोस आईसी हमारी इस तरह से दिखती है। ये हमेशा हमारी जो मेन आईसी होती है उसके पास में लगी होती है। अगर आपको पता करना है कि हमारी बायोस आईसी किस तरह से होती है तो आपको जब भी मेन आईसी के पास कोई आठ पिन की आईसी देखते हो तो हम वह हमारी बायस होती है। दूसरी पहचान ये होती है कि हमारे ये अगर हमारे बोर्ड में इस तरह की और भी आईसियाँ लगी होती हैं तो ये आईसियाँ थोड़ी लंबी टाइप की मिलेंगी और जो हमारी बायस होती है ये चकोर में मिलेगी और यह थोड़ी उभरी हुई भी बाहर ऊपर की तरफ उभरी हुई मिलेगी और ये हमेशा मेन आईसी के पास ही होती है। ये हमारी जो Flash ic होती है ये हमारी आठ पिन की होती है। ये मुख्यतः विनबॉन्ड कंपनी की बनाई जाती है और, और ए एम I D L और हमारी आई बी एम जैसी कंपनियां भी इसको बनाती हैं। हमारे एलईडी टीवी में यूज़ होने वाली बायोस आईसी अस्सी परसेंट विनबॉन्ड की ही होती है। ये हमारी डब्लू पच्चीस क्यू की सीरीज में बनती है। चलिए हम आपको बायोस का डायग्राम बना के दिखाते हैं। सबसे पहले बताते हैं कि बायोस क्या चीज़ होती है। बायोस एक बायोस हमारी बेसिक डाटा इनपुट और आउटपुट सिस्टम होता है जो कि हमारी आठ पिन की बनी होती है। बायोस को हमारा दूसरा नाम Flash ic भी बोलते हैं और इसको मेमोरी आईसी के नाम से भी बोला जाता है। यह हमारी आठ पिन की बनी होती है। इसकी जो फर्स्ट नंबर पिन होती है वो सी एस होती है, जिसको बोला जाता है चिप सेलेक्ट। यहाँ पर ये आईसी और जो दूसरी जो पिन होती है हमारी इसकी, उस पर हमारा डी ओ डाटा आउटपुट होता है। जो तीसरी पिन होती है वो डाटा प्रोटेक्शन के लिए होती है। जो तीसरी पिन होती है हम उसको डाटा प्रोटेक्शन बोलते हैं। चौथी पिन होती है हमारी ग्राउंड होती है और पांचवी पिन पर हमारा डी आई मतलब डाटा इनपुट किया जाता है।
और पाँचवीं पिन, छठी पिन पर हमारा क्लॉक सिग्नल आते हैं। सेवन्थ पिन हमारी रीसेट की कहलाती है। जब भी कोई एलईडी के अंदर डाटा रीसेट करना होता है तो हम रीसेट पर जो सिग्नल आता है वो सेवन पिन पर आता है। और एट पिन पर हमारी वीसीसी आती है जो कि 3.3 आती है। यह सभी बोर्डों में 3.3 आएगी और ये 3.3 वोल्ट जो आती है हमारी स्टैंड बाई आती है। कभी भी किसी भी Flash ic को चेक करने के लिए हमें तीन पिन चेक करनी होती है, एक वीसीसी चेक करना होता है, एक ग्राउंड चेक करना होता है और तीसरा पिन की जो क्लॉक हम जो डीएसओ से चेक करते हैं। जो हम किसी भी जो बायोस कम बनी होती है उसको हम किस सीरीज़ में बनी होती है, यह बायोस हमारी डब्लू पच्चीस क्यू सीरीज़ की बनी होती है। डब्लू पच्चीस क्यू सोलह, डब्लू पच्चीस क्यू बत्तीस, डब्लू पच्चीस क्यू चौंसठ, डब्लू पच्चीस क्यू एक सौ अट्ठाईस। ये जो सोलह बत्तीस चौंसठ एक सौ अट्ठाईस है, इसको हम, इससे हम इसकी रैम रोम को देख सकते हैं कि, कि इसके अंदर कितनी रोम की लगी हुई है। इस सोलह इनको सभी को हम आठ से डिवाइड करते हैं तो ये टू आता है। इसके अंदर टू एम बी की फ़ाइल अपलोड की जाती है। जो बत्तीस वाली है इसके अंदर हम आठ से डिवाइड करते हैं तो इसके अंदर चार एम बी की फ़ाइल को अपलोड किया जाता है कि इस फाइल को सॉफ्टवेयर बोला जाता है। इसके अंदर जब हम आठ से डिवाइड करते हैं तो इसके अंदर आठ एम बी की फ़ाइल होती है और इसके अंदर सोलह एम बी की फ़ाइल का यूज किया जाता है। हम हमारे किसी नॉर्मल टीवी में नॉर्मल टीवी में यूज़ होने वाली बायोस के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा दो एम बी से लेकर सोलह एम बी तक का ही फाइल का यूज़ किया जाता है और हम इन आईसी को एक आईसी की जगह दूसरी आईसी का यूज़ कर सकते हैं। ये हमारी जो आईसी होती है सबसे ज़्यादा विन बॉन्ड कंपनी की बनाई जाती है। हमारी एलईडी टीवी में यूज़ होने वाली जो Flash ic होती है वो हमारी विन बॉन्ड कंपनी की होती है। लगभग 80 से 90 परसेंट की यूज की जाती है। दूसरी कंपनियां भी की भी जैसे ए एम आई की होती है, डेल की होती है, अदर बहुत सी कंपनियां हैं, सात आठ कंपनियां और हैं जिसकी हम बायोस को यूज किया जाता है। बायोस एक ऐसी चीज़ होती है जिसके अंदर टेम्परेरी फाइल होती हैं जिसका यूज करके हम एमसीयू को कंट्रोल करते हैं। बायोस के अंदर टेम्परेरी फाइल जैसे एवी का सिग्नल होता है हमारा, एचडीएमआई का होता है, यूनिबॉन्ड का होता है। किसी भी एलईडी का जितना भी डाटा होता है वो बायोस के अंदर होता है। ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए जिस तरह मैंने आज बायोस का समझाया है, इसी तरह मैं आगे पैनल के बारे में बहुत कुछ समझाने वाला हूं। अगर आप यूट्यूब पर, पर नए हो, आप पहली बार वीडियो देख रहे हो तो आप इस चैनल को Like और Subscribe और Share कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो का आप फ़ायदा उठा सके और देखकर आप भी कुछ सीख सकें।